गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज के सेशन में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Reasoning का जो फाउंडेशन कोर्स है, उसमें हम जीरो से लेके यानी कि ए टू जेड सिलेबस को कवर करेंगे। तो आपके सामने यहाँ पर सिलेबस है इसका, इसको भी हम डिस्कस करेंगे अभी। तो यानी कि इस पूरे सीरीज में हम जो है ना, हो सकता है कि यहाँ पर कुछ फ्रेशर्स हों जिसको कुछ भी नहीं आ रहा, तो वो भी है ना यहाँ पर जीरो से लेके है ना, जीरो से लेके जितना चाहिए किसी बड़े एग्जाम को निकालने के लिए, जैसे कि CGL, इन सभी सिलेबस को हम इसमें पूरे के पूरे कंप्लीट करने वाले हैं। और यहाँ पर ऐसा एक भी वीडियो नहीं होगा जहाँ पर हम बोलेंगे कि ये वाला कंटेंट आप कहीं और से देख लो, या फिर हम कहीं पर कहीं और आपको फॉरवर्ड कर देंगे, ठीक है। तो हम स्टार्ट करने से पहले इसका सिलेबस डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर देखो एनालॉजी है ना, इसमें सारे टाइप्स के हम करेंगे। ऑड वन आउट दूसरा यहाँ पर चैप्टर है, यहाँ पर कोडिंग डिकोडिंग है, सीरीज है, मिसिंग नंबर है, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन है। इसमें तीन चार चैप्टर आएंगे है ना, जिसमें सिलॉक्स भी हो जाएंगे, ये सब चैप्टर यहाँ पर हो जाएंगे। इसके बाद नीचे में ब्लड रिलेशन है, वेन डायग्राम, डाइस, क्यूब्स है ना, सिटिंग अरेंजमेंट है यहाँ पर, डायरेक्शन है, अरिथमेटिक Reasoning है, मैथमेटिकल ऑपरेशन है यहाँ पर, वर्ड अरेंजमेंट है, एजेस है, जेंडर है यहाँ पर, series, non verbal, counting of figure है, पेपर कटिंग, फोल्डिंग, और यहाँ पर एम्बेडेड फिगर है, है ना, और यहाँ पर कंप्लीशन ऑफ फिगर और मिरर, मिरर इमेज। इन सभी चैप्टर को वन बाय वन डिस्कस करेंगे, बेसिक से लेके एडवांस तक, और आपका Reasoning का जो कोर्स है ना पूरा कंप्लीट करेंगे, पूरा कोर्स। जैसे कि अगर हम Reasoning की बात करें तो यहाँ पर देख लो कि सीपीओ में जो है ना इसका जो वेटेज है पचास क्वेश्चन का है, CGL में इसका वेटेज है पच्चीस क्वेश्चन का, प्लस टू लेवल के CHSL में इसका पच्चीस क्वेश्चन का वेटेज है, नीचे में एमटीएस में इसका पच्चीस क्वेश्चन का वेटेज, Railway में भी इसी तरह से किसी एग्जाम में थर्टी परसेंट का वेटेज है, कहीं पर ट्वेंटी फाइव का वेटेज है, है ना। बैंकिंग ले लो, वहाँ पर भी इसी तरह का इसका वेटेज रहता है। यहाँ तक कि अगर आप यूपीएससी का तैयारी कर रहे हो ना, तो यहाँ पर भी सी सेट में Reasoning पूछते हैं, तो यहाँ पर भी आपको काम आने वाला है ये चीज़। तो यहाँ पर आपके सामने जो है ना कुछ बेसिक चीज़ है, जैसे कि अभी हम यहाँ पर सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, है ना। तो इसके लिए आपके जब आपके पास बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है इसको पढ़ने के लिए, तो वो यहाँ पर ये है, है ना, अप टू थर्टी आपको स्क्वायर है ना पते होने चाहिए। जैसे कि यहाँ पर आपके पास थर्टी तक स्क्वायर यहाँ पर लिखा हुआ है ना। यहाँ पर मैं सारा कंटेंट प्रोवाइड करने वाला हूँ, इसका पीडीएफ भी मिलेगा आपको। और यहाँ पर हम ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे कि आपको हम फॉरवर्ड करेंगे कि इस टॉपिक को समझने के लिए वो वाला वीडियो देख लो, हम पहले बना चुके हैं। यहाँ पर हम ए टू जेड टॉपिक को कंप्लीट करने वाले। इसके बाद यहाँ पर क्यूब्स जो है ना ये भी तीस तक है, लेकिन आपको तीस तक याद नहीं करना है। आप अगर बीस तक है ना अप टू ट्वेंटी तक अगर आप क्यूब्स याद कर लेते हैं ना तो ये काफ़ी बढ़िया, बहुत बढ़िया है, बोलते हैं ना अति सुंदर। पंद्रह तक में भी काम चल जाएगा, ठीक है। और लास्टली टेबल, है ना, टेबल जो है ना, टेबल तो आप सभी को याद ही होगा, है ना, बीस तक टेबल तो कंपलसरी याद होना ही चाहिए और आप में से बहुत को याद होगा भी। और अगर किसी का बिल्कुल आईसीयू वाला कंडीशन है, है ना, कि टेबल भी उसको याद नहीं है, तो आपको हम टेबल भी दे देते हैं। यहाँ पर आपके सामने बीस तक टेबल है, तो आप इसको अगर याद नहीं है तो कर लो, याद करने में मुश्किल से, है ना, एक दिन लगेंगे ये सभी चीज़, तो इसको याद कर लो, फिर अगले दिन से आप सभी के बराबर में आ जाओगे। और अगर हो सके तो पच्चीस तक इसको टेबल को याद कर लेना, है ना, अप टू पच्चीस। इससे जो है ना आपको एक एक्स्ट्रा एज मिल जाएगा बाकी के कंपैरिजन में। तो सीरीज को स्टार्ट करते हैं। इसमें देखो जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले आपका number series हो गया, number series. तो यहाँ पर जितने काम होंगे आपके नंबर के साथ में होंगे, है ना, यानी कि जीरो से लेके नौ तक जितने नंबर हैं इसी का बस खेल है यहाँ पर। इसी को अलग अलग तरीके से यूज करा जाएगा, है ना, क्योंकि नंबर तो इसी से बनते हैं ना, और इतने नंबर बनते हैं कि आप उसका कोई लिमिट नहीं लगा सकते। फिर दूसरा टाइप जो आपके पास यहाँ पर अल्फ़ाबेट सीरीज है ना, अल्फ़ाबेट सीरीज, इसमें क्या करेंगे ए टू जेड, है ना, इसी से सीरीज बनेंगे और इसी को हमको पढ़ना है। इसमें बहुत सारे बनते हैं, ठीक है ना, ये मत समझना कि ए टू जेड बस छब्बीस यहाँ पर अल्फ़ाबेट है इसी से बनेंगे, तो ऐसा नहीं है, बहुत तरह के बनते हैं, सभी को पढ़ेंगे हम इसमें। और यहाँ पर जो है ना लास्टली थर्ड नंबर, इसमें पढ़ेंगे small letter series, small letter series. इसमें बेसिकली आपने देखा होगा कि कुछ बंडल में होते हैं स्मॉल लेटर, है ना, इस तरह से, और एक सीरीज की तरह काम करता है यहाँ पर। तो इसी को हम पढ़ेंगे। अभी जो है ना हम इसके बारे में कुछ भी नहीं जानते, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे यहाँ पर नंबर सिस्टम के बारे में, number series के बारे में बेसिकली। तो number series देख लो पहले क्या होता है, ठीक है। number series जो है ना आपका कुछ इस तरह का होगा, जैसे कि मान लो दो चार छः आठ दस, कुछ भी पैटर्न फॉलो कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर बेसिक जो हो सकता है उसको हम ले रहे हैं यहाँ पर, है ना। ये एक number series. अब number series जो है ना ये भी दो टाइप्स के होते हैं। पढ़ने से पहले हमको ये सब चीज़ क्लियर होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर आपका सिंपल जो है ना सीरीज, सिंपल सीरीज, इसमें इसमें क्या होगा ना कि इसमें बस एक ही सीरीज को फॉलो किया जाएगा। जैसे कि यहाँ पर ये वाला एग्जाम्पल है ना आपका, ये वाला सिंपल सीरीज का एग्जाम्पल है। और अगर हम ले यहाँ पर तो तीन छः बारह है ना चौबीस अड़तालीस, इस तरह से अगर लें तो ये भी एक सिंपल सीरीज है, क्योंकि यहाँ पर जो है ना डबल हो रहा है सभी के सभी, बस एक सीरीज यहाँ पर फॉलो कर रहा है। और एक होगा आपका कंपाउंड सीरीज, कंपाउंड सीरीज। और यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर आपका कुछ होगा इस तरह से, जैसे इसका अगर अगर एग्जांपल देखें हम तो यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर जैसे यहाँ पर मात्र एक ही सीरीज फॉलो कर रहा है ना, यानी कि तीन छः बारह, यहाँ पर यहाँ पर क्या होगा ना, या तो इसी सीरीज में दो पैटर्न फॉलो करेगा या फिर दो से ज़्यादा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं यहाँ पर लिखूँ तीन लिखूँ और यहाँ पर चार, अगर यहाँ पर मैं छः लिख रहा हूँ और यहाँ पर लिख रहा हूँ आपका जो है ना कुछ इस तरह से आठ, ठीक है, और यहाँ पर जो है ना आपका नौ कर दिया, यहाँ पर सोलह कर दिए, यहाँ पर जो है ना बारह कर दिए और यहाँ पर बत्तीस कर दिए, है ना, कुछ इस तरह से। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर तीन से छः, छः से नौ, नौ से बारह, इस तरह से, यानी कि प्लस थ्री का यहाँ पर पैटर्न है, इस तरह से प्लस थ्री का यहाँ पर पैटर्न है। और ऊपर वाले में क्या है ना कि यहाँ पर डबल का टू टाइम्स हो गया, चार से आठ, आठ से सोलह और यहाँ पर सोलह से बत्तीस। इसका मतलब क्या है ना कि यहाँ पर एक सीरीज से काम नहीं चल रहा, यानी कि इसमें है ना अल्टरनेट यहाँ पर चल रहा है। यहाँ पर नीचे में देख लो, यहाँ पर प्लस थ्री का पैटर्न है और ऊपर में दो से मल्टीप्लाई करने का पैटर्न चल रहा है। इसका मतलब यहाँ पर दो पैटर्न यूज किया गया है। और अगर तीन भी करेगा ना, उसको भी हम इसी कैटेगरी में रखेंगे, कंपाउंड सीरीज के कैटेगरी में। इतना तो आपको क्लियर हो ही गया होगा इस number series में। तो सबसे पहले हम सिंपल को करेंगे, उसके बाद कंपाउंड को करेंगे। तो इसमें जो है ना सिंपल सीरीज में जो टाइप्स वन होंगे, सबसे बेसिक जो होंगे, आप जो है ना रीड कर लोगे, जब क्वेश्चन को देखोगे ना आपको पता चल जाएगा वहाँ पर ये सिंपल है या फिर कंपाउंड है। जैसे कि यहाँ पर टाइप वन करते हैं सबसे पहले कि किस तरह के क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। इसमें देखो, अगर मान लो कोई भी क्वेश्चन है ना, अगर वो इंक्रीजिंग स्लोली हो रहा है, है ना, धीरे धीरे से बढ़ रहा है वो सीरीज, जैसे कुछ भी होगा, जैसे कि यहाँ पर मैं एक एग्जांपल अगर लूँ, यहाँ पर आपका सात है, तेरह है, इक्कीस है, है ना, यहाँ पर इकतीस है, यहाँ पर फोर्टी थ्री है, यहाँ पर फिफ्टी सेवन है और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है। इसका मतलब क्या है ना, यहाँ पर देखो कुछ ड्रास्टिक चेंज नहीं है, है ना, यहाँ पर धीरे धीरे से बढ़ रहा है। अगर मैं कुछ और एग्जांपल लूँ आपके सामने, है ना, यानी कि अगर मैं यहाँ पर करूँ दो, यहाँ पर नौ, यहाँ पर फोर्टीन, यहाँ पर आपका ट्वेंटी ले लें, और यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर कितना जा रहा है तीन चार पाँच छः, और यहाँ पर अगर मैं ट्वेंटी सेवन ले लूँ इस तरह से, तो यहाँ पर भी ना स्लोली चेंज कर रहा है। ऐसा नहीं कि डबल ट्रिपल, यानी कि यहाँ पर भी पाँच है, अगले में एक सौ कुछ हो गया है ना, यहाँ पर दो सौ हो गया, फिर इस तरह का चेंज नहीं है यहाँ पर, यानी कि स्लोली इंक्रीजिंग कर रहा है, या फिर हो सकता है डिक्रीज भी करे। तो इस केस में ना यहाँ पर क्या पैटर्न हमको ढूंढना सबसे पहले दिमाग में आना चाहिए कि कुछ ना कुछ तो यहाँ पर हमको जोड़ना पड़ेगा इसमें, या फिर घटाना पड़ेगा।
जैसे अगर यहाँ पर हम देखें तो इसमें क्या है कि सात छः तेरह, और यहाँ पर क्या है कि तेरह सात कितना हो जाएगा बीस, और यानी कि आठ का गैप है यहाँ पर, है ना। यहाँ पर दस का गैप आपका, यहाँ पर कितने गैप है, यहाँ पर बारह का गैप है, है ना। यहाँ पर कितने गैप है, सात सात चौदह का गैप है ना। तो यहाँ पर जो है आपका सोलह का गैप होना चाहिए। इसको जब सोलह में जोड़ेंगे, ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात छः तेरह, और यहाँ पर पाँच छः एक पाँच एक छः एक सात, यानी कि सेवेंटी थ्री, है ना। इस तरह से सीरीज को हम ट्रैक करने की कोशिश करेंगे। टाइप वन में क्या करेंगे, अगर मान लो सीरीज स्लोली इंक्रीज कर रहा है, मेरी बात को ध्यान से सुनो, स्लोली अगर इंक्रीज करे तो वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ जोड़ना पड़ेगा, ठीक है ना। और अगर मान लो, अगर और एक एग्जांपल ये भी है, इसमें देख लो कि यहाँ पर जो है तीन का गैप है, यहाँ पर आपका चार का गैप है, यहाँ पर आपका फिर से पाँच का गैप है, यहाँ पर छः का गैप है, और यहाँ पर जो है ना आपका सात का गैप है। तो यहाँ पर जो है ना आपका आठ का गैप होना चाहिए, और यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका पैंतीस, है ना। तो इसको हम इस तरह से काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। तो इसी पर हम कुछ एग्जाम्पल भी करेंगे, है ना। जैसे कि आपके सामने एग्जाम्पल ये रहा, है ना। यहाँ पर क्या है कि पाँच तेरह सत्रह, है ना, पच्चीस उनतीस, और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, और यहाँ पर फोर्टी वन है। तो अगर हम यहाँ पर पैटर्न देखें तो यहाँ पर क्या मिलेगा आपको, इसमें हमको गैप ढूंढना पड़ेगा कहीं ना कहीं। तो यहाँ पर क्या है गैप, यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर आठ पाँच तेरह आठ का गैप है, यहाँ पर चार का गैप है, यहाँ पर फिर से कितने का गैप है, यहाँ पर जो है ना पाँच तीन आठ का गैप है, और यहाँ पर फिर से पच्चीस चार उनतीस चार का गैप है। तो यहाँ पर जो है ना फिर से आठ का गैप होना चाहिए, समझो ध्यान से, है ना। यानी कि आठ चार आठ चार, तो यहाँ पर फिर से आठ होना चाहिए और यहाँ पर फिर से चार होना चाहिए। तो यानी कि और उनतीस में अगर हम आठ को जोड़ेंगे यहाँ पर हमारा थर्टी सेवन आंसर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो गया, थर्टी सेवन। आगे देखते हैं कुछ और क्वेश्चन को। जैसे क्वेश्चन है हमारे पास, है ना, कुछ इस तरह से एक सौ पंद्रह, एक सौ तीस, है ना, एक सौ पचास, इसके बाद एक सौ पचहत्तर, और यहाँ पर जो है ना दो सौ पाँच। अब यहाँ पर क्या आएगा, हमसे यही पूछा है ना, क्वेश्चन मार्क यहाँ पर। तो हम यहाँ पर भी चेक करते हैं गैप कितने का, यहाँ पर फिफ्टीन का गैप है, है ना, पंद्रह पंद्रह तीस, तीस बीस पचास, बीस का गैप है, पचास पच्चीस पचहत्तर, यहाँ पर पच्चीस का गैप है, है ना, पच्चीस पाँच तीस का गैप यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है ना पंद्रह बीस पच्चीस तीस, यहाँ पर पैंतीस का गैप होना चाहिए। जब हम इसको जोड़ेंगे यहाँ पर, है ना, कितना हो जाएगा, पाँच पाँच दस, तीन एक चार, और यहाँ पर दो एक, तीन एक चार और यहाँ पर दो, है ना, दो सौ चालीस, या फिर दो सौ पैंतीस में दो सौ पाँच में पैंतीस जोड़ेंगे तो पैंतीस पाँच चालीस डायरेक्ट कर सकते थे अब इसको, है ना।
देखते हैं कुछ और क्वेश्चन को, जैसे कि यहाँ पर आपका कुछ एग्जाम्पल और लेते हैं, है ना। आपका एग्जाम्पल यहाँ पर 83 है ना, 103 है, फिर यहाँ पर है ना कुछ क्वेश्चन हमारे पास लिखे हुए हैं, मैं इसी को यहाँ पर है ना 125 है ना, 149 और 175। तो यहाँ पर क्या आएगा, है ना, ये हमसे पूछा है। तो यहाँ पर देखो गैप कितने का है, 80 20 100, यहाँ पर 20 का गैप हो गया, यानी कि यहाँ पर देखो 83, यहाँ पर 103 है तो 20 का गैप हो गया ना। यहाँ पर कितना हो जाएगा, 25 में 3 जाएगा तो 22, यहाँ पर 25 25 50 में जाएगा 24 1 है ना, यहाँ पर जो है ना 50 25 75 25 1 26, यानी कि 20 के बाद 22 24 26। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर 28 होगा, इसको जोड़ लो आप, यानी कि 175 में क्या करोगे आप, 28 को ऐड करोगे, यही ना। तो यहाँ से आपका आंसर क्या आएगा, आठ सात पंद्रह है ना, सात दोनों एक दस और एक एक दो, दो सौ पाँच। इस तरह से आप इसको काफ़ी आसानी से कर सकते हो, बहुत आसान है ये सब करना, है ना। बस नंबर के साथ खेलना है हमको, है ना, देखते ही क्वेश्चन को पकड़ना है। और ये आप एक चीज़ ध्यान में रखना, आपको जो है ना यहाँ पर अभी बेसिक क्वेश्चन है तो आपको क्या है यहाँ के डायरेक्ट यहाँ पर आपको पैटर्न मिल गया, लेकिन हो सकता है कि ये पैटर्न आपको ना मिले, आपको और लेवल नीचे जाना पड़े, ठीक है ना। यानी कि ये तो पहले लेवल में मिल गया ना, हो सकता है दूसरे लेवल में पैटर्न मिले आपको, और हो सकता है कि आपको जो है ना जाके फाइनली तीसरे लेवल में जाके आपको कुछ पैटर्न मिले इस सीरीज का, तो उसको हम आगे देखेंगे। तो दूसरे में क्या करेंगे, टाइप जो रहेगा हमारा इस टाइप में, यानी कि अभी टाइप वन किए, अब यहाँ पर टाइप टू करेंगे। तो इसमें जो है ना हम क्या करेंगे, taking difference up to two series, यानी कि टेकिंग, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर difference up to two series. तो इसमें क्या होगा, यहाँ पर एक एग्जाम्पल के साथ ही समझते हैं इसको भी। जैसे कि यहाँ पर मान लो एक एग्जाम्पल आपके सामने कुछ इस तरह का, छः है, चौबीस है, यहाँ पर साठ है, है ना, और यहाँ पर एक सौ बीस है और यहाँ पर दो सौ दस है। तो यहाँ पर देखो, अगर मैं यहाँ पर इसके इसका गैप अगर देखूँ यहाँ पर तो कितना होगा आपका अठारह, यहाँ पर चौबीस और साठ यानी कि तीस तीस साठ और यहाँ पर छः है ना, यानी कि छत्तीस हो गया। और यहाँ पर जो है ना आपका कुछ गैप बनेगा साठ चालीस सौ चालीस बीस, यानी कि एक सौ बीस साठ डायरेक्ट ले लो ना, साठ साठ एक सौ बीस है ना। और यहाँ पर एक सौ बीस और दो सौ के बीच, दो सौ दस के बीच में गैप कितने का होगा, यहाँ पर नब्बे का होगा। तो अभी जो है ना यहाँ पर अठारह है, यहाँ पर डबल हो रहा है, लेकिन यहाँ पर इस कुछ पैटर्न आपको नहीं मिल रहा, यानी कि इसमें कितना अठारह छत्तीस साठ नब्बे का गैप है, है ना। तो यहाँ पर जो है ना कौन सा नंबर आएगा अभी आप इसको डिसाइड कर नहीं सकते। इसमें एक और गैप लेके देखते हैं हम, यहाँ पर कितना है अठारह का गैप है ना, और यहाँ पर कितने का गैप है यहाँ पर है ना चालीस बीस साठ, और यहाँ पर जो है ना देखो यहाँ पर 36 में 4 जाएगा और 20 यानी कि 24 यहाँ पर जा रहा है। फिर यहाँ पर जो है ना आपका साठ तीस नब्बे, तीस का गैप जा रहा है, यानी कि क्या हो रहा है यहाँ पर अठारह छः चौबीस, चौबीस छः तीस, तो यानी कि यहाँ पर जो आएगा ना एक नंबर 30 में जोड़ेंगे यहाँ पर 36 और यहाँ पर 36 में क्या करेंगे हम 90 को जोड़ेंगे तो यानी कि 126, और इसको हमको जोड़ना पड़ेगा 210 में, तब जाके ये वाला नंबर आएगा हमारा। यानी कि नंबर जो हमारा आएगा यहाँ से वो नंबर आएगा हमारा 6, है ना, यहाँ पर 6 हो गया, 2 1 3 हो गया, है ना, और 1 1 2 हो गया, 236। तो इस एक सेकंड कितना हो रहा है आपका, है ना, 336 हो जाएगा ना, 2 1 3, यानी कि 6 यहाँ पर 2 1 3 और 2 1 3, यानी कि 336, है ना, इस तरह से। तो हम यहाँ पर कर क्या रहे हैं, यानी कि जब हम इसका गैप यहाँ पर देख रहे हैं तो यहाँ पर 18 आ रहा है, है ना, यहाँ पर 36 है, यहाँ पर 60 है, यहाँ पर 90 है, लेकिन ये कोई पैटर्न नहीं है, है ना, हम अगले नंबर को गेस नहीं कर सकते यहाँ पर क्या आएगा, जैसे यहाँ पर 126 है। तो हम क्या करेंगे इस केस में एक और स्टेप नीचे जाएंगे, यानी कि दूसरा सीरीज देखने की कोशिश करेंगे, यानी कि इसमें अगर हम यहाँ पर गैप ले रहे हैं तो इसका यहाँ पर 18 गैप है ना, यहाँ पर 24 का गैप है, यहाँ पर 30 है, यहाँ पर 36 है। तो यहाँ पर अब हम इजीली कह सकते हैं कि इसमें जो है ना 18 24 30, तो यहाँ पर 36 हो जाएगा, और 36 को जब जोड़ेंगे 90 में तो यहाँ पर 126, और जब 126 को 210 में जोड़ेंगे तो यहाँ पर हमारा 336 आंसर आने वाला है। 18 है, 48 है, यहाँ पर 48 है ना, यहाँ पर 100 है, 180 है, है ना, यहाँ पर 204 है और यहाँ पर 448 है। तो यहाँ पर हमसे पूछा कि कौन सा नंबर आएगा, तो इसमें देख लीजिए 48 है यहाँ पर, तो इसमें गैप 30 का है, और यहाँ पर 100 है तो आपका 50 यानी कि 52 हो गया, और इसमें गैप हो जाएगा आपका एक 80 का, है ना, इसमें गैप है आपका 20 चार एक सेकंड, है ना, 80, 180 है ना, 180 और 204, यहाँ पर 204 नहीं बल्कि दो सौ चौरानवे है, यहाँ पर दो सौ चौरानवे है। तो यहाँ पर गैप कितने का होगा आपका, कुछ इसमें देख लो, है ना, तो आपका गैप 114 का हो जाएगा, है ना, इसमें देख लो 80 20 100, यहाँ पर 94 है, तो जब इसमें 20 जोड़ोगे तो 114 हो जाएगा, है ना। और यहाँ पर जो गैप है ना आपका, आ, इसमें जब माइनस करोगे तो 4 आ गया यहाँ पे, है ना, यहाँ पर 9 5 14, है ना, और यहाँ पर आपका जो है ना आ, एक हो जाएगा 154। तो इस तरह का डिफरेंस है। तो यहाँ पर अभी तो आपको कुछ हवा नहीं लग रहा होगा, यहाँ पर पैटर्न फॉलो क्या करेगा, है ना। तो हमको मतलब इसका मतलब क्या होगा, हमको एक और नीचे जाना पड़ेगा गैप, है ना। इसमें अगर हम गैप देखें तो कितने का है, 30 20 50, यानी कि 22 का गैप है। इसमें अगर देखें तो कितने का गैप है, 50 30 80, यानी कि 28 का गैप।
अट्ठाईस का गैप है। यहाँ पर कितने का है, यहाँ पर अस्सी बीस यानी कि बीस अस्सी यानी कि थर्टी फोर। और यहाँ पर जो है ना आप चौवन में अगर यहाँ पर चौदह घटाओगे तो यहाँ पर चालीस आपका आंसर मतलब गैप आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर बाईस है और यहाँ पर अट्ठाईस है, यहाँ पर चौंतीस है, यहाँ पर चालीस है, ये ना। तो कितने का गैप चल रहा है यहाँ पर देख लो, बाईस यहाँ पर छः हो गया, अट्ठाईस छः हो गया, यहाँ पर चौंतीस छः चालीस, यानी कि यहाँ पर फोर्टी सिक्स आना चाहिए। और अगर हम फोर्टी सिक्स को यहाँ पर ऐड करेंगे इसमें तो कितना हो जाएगा आपका, आपका कुछ होगा यहाँ पर जीरो, है ना, यानी कि दो सौ हो गया पूरा पूरी। तो यानी कि इसमें दो सौ को ऐड करो, इसमें जब हम इसको ऐड करेंगे तो कितना आएगा आपका आंसर, यहाँ पर चार दो छः यानी कि छः सौ अड़तालीस। इस तरह से हम इसको जो है ना काफ़ी जो है ना एकदम वो नहीं होता एक हलवा तरीके से बना सकते हैं। अब जो है ना, अब जो हम सीरीज पढ़ेंगे, देखो अब मैं जो अभी तक पढ़े हैं ना हम लोग, उसको हम समराइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा कि अगर मान लो स्लोली है ना, स्लोली अगर आपका सीरीज इंक्रीज करे तो इस केस में आप देखो कि इसमें कुछ ना कुछ तो है ना छोटा सा नंबर या फिर बड़ा सा नंबर ऐड करके जो है ना उसका डिफरेंस ले सकते हैं। और फिर अगर मान लो एक में अगर आपको सीरीज नहीं मिला तो आप जो है ना और लेवल नीचे जाओगे, यानी कि अगर मान लो यहाँ पर आपको गैप जो है ना एक सीरीज नहीं मिला तो इसके नीचे जाओगे आप, है ना, इस तरह से। अगर यहाँ भी नहीं मिला तो इसके और नीचे जाओगे, ये तरीका। अगर मान लो आपका सीरीज जो है ना, तो इस केस में जो है ना क्या करें हम, जैसे मान लो कोई भी नंबर है, जैसे कि अगर मान ले यहाँ पर ए है, बी है, सी है, डी है, ई है, इस तरह से सीरीज आपका जा रहा है। तो अगर मान लो यहाँ पर ए है ना, अगर हमको बी निकालना है ना तो बी निकालने के लिए हमको कुछ ना कुछ ए में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना, कुछ ना कुछ। तो मान लेते हैं कुछ यहाँ पर एन से मल्टीप्लाई करना है ए में, प्लस समथिंग एक्स कर देते हैं, है ना। इस तरह से आपका सीरीज आने वाला है। अगर हम सी निकालेंगे इसी केस में तो हमको बी में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना, या तो एन को करना पड़ेगा या फिर कुछ और करना पड़ेगा, यहाँ पर एक्स को सम करना पड़ेगा या फिर प्लस माइनस कुछ भी ले लो करना पड़ेगा इस सीरीज को पता करने के लिए, है ना। कुछ इस तरह का केस अगर आ गया तो हमको ये चीज़ करना पड़ेगा। यहाँ पर सबसे पहला डिजिट है आपका ट्वेल्व और यहाँ पर फिर से ट्वेल्व है, है ना, और यहाँ पर इसके बाद ट्वेंटी फोर है, सेवेंटी टू है यहाँ पर, है ना, सेवेंटी टू, फिर यहाँ पर टू एट एट है, टू दो सौ अठासी, और इसके बाद जो यहाँ पर है ना क्वेश्चन मार्क है, इसको पूछा गया हमसे।
तो इस तरह के क्वेश्चन में जो है ना हमको जो है ना सबसे पहले देखना है कि इसमें किसको मल्टीप्लाई करें कि ये नेक्स्ट नंबर आ जाए हमारा, ठीक है ना। तो अगर हम इस केस में देखें तो यहाँ पर देखो वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर एक ही नंबर से मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हैं। जैसे कि अगर यहाँ पर हम एग्जाम्पल में देखें तो यहाँ पर हर केस में हम एन से मल्टीप्लाई कर रहे थे और फिर यहाँ पर कुछ समथिंग है ना माइनस प्लस कर रहे थे। इस तरह के पैटर्न आपको मिलेंगे अभी आगे जाके, है ना। लेकिन इस केस में जो है ना हर एक में कुछ स्पेशल केस रहेगा। जैसे कि यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, बारह को वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर हमारा रिजल्ट यानी कि नेक्स्ट नंबर आ रहा है बारह। फिर यहाँ पर हम बारह को जब मल्टीप्लाई करेंगे दो से तो यहाँ पर हमको ये मिल रहा है ना थर्ड नंबर यानी कि चौबीस। फिर यहाँ पर चौबीस को मल्टीप्लाई करेंगे इसके अगले यहाँ पर वन, यहाँ पर टू, यहाँ पर थ्री, तो यहाँ पर आपका सेवेंटी टू आ जाएगा, है ना। तो समझ रहे हो यहाँ पर, तो यहाँ पर हमको फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और यहाँ पर हमको फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और इस तरह से पैटर्न हो जाएगा हमारा। और यहाँ पर जो है ना हम दो सौ अट्ठासी को मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर फाइव से, तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ पंचे चालीस और यहाँ पर आठ चौवालीस हो जाएगा और यहाँ पर चार पाँच दोना दस, चार चौदह, यानी कि चौदह सौ चालीस आपका जो है ना यहाँ पर आंसर आ जाएगा। तो देख ही सकते हो कि अगर मान लो आपका जो है ना कुछ है ना एक अलग तरीके से चेंज करे जहाँ पर जो है ना डबल ट्रिपल इस तरह से हो रहा है, तो उस केस में हमको कुछ इस तरह से क्वेश्चन को टैकल करना है। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास है फोर है, है ना, फिर नाइन, इसके बाद यहाँ पर सेवनटीन है और इसके बाद यहाँ पर थर्टी फाइव है और यहाँ पर सिक्सटी नाइन है और वन थ्री नाइन है। तो यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा ये हमसे पूछा है। तो यहाँ पर देखो यहाँ पर भी गैप उप काम नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पर चार से जो है ना वन थर्टी नाइन चला गया। अगर मैं यहाँ पर चार से मल्टीप्लाई चार को दो से मल्टीप्लाई करूँ तो यहाँ पर क्या आएगा आपका आठ आएगा, यानी कि इसमें और कुछ हमको करना पड़ेगा, यानी कि चार में दो से मल्टीप्लाई किया प्लस वन करेंगे तो यहाँ पर हमारा नाइन आ जाएगा। अगले नंबर से हम क्या मल्टीप्लाई करें कि यहाँ पर ये आ जाए, यानी कि नौ को अगर हम जो है ना अगर हम तीन से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर अगर एक इंक्रीज करेंगे तो यानी कि ट्वेंटी सेवन, यानी कि इससे काफ़ी बड़ा हो जाना है, लेकिन हमको रखना है इसके करीब अगले नंबर, यानी कि दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमको फिर से, नौ दो ना अठारह और यहाँ पर सत्रह, यानी कि माइनस वन कर रहे हैं यहाँ पर, और यहाँ पर सेवनटीन आ जाएगा आपका। इसका मतलब समझ रहे हो कि हर एक केस में हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे। आगे देख लो यहाँ पर सेवनटीन है, इसको दो से मल्टीप्लाई किए तो यहाँ पर प्लस वन करना पड़ेगा, यानी कि थर्टी फाइव है ना। यहाँ पर फिर थर्टी फाइव को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो यानी कि यहाँ पर माइनस वन करना पड़ेगा, है ना। तो यानी कि पैंतीस गुना सत्तर में एक जाएगा सिक्सटी नाइन, इस तरह से। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, एक ही नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर टू से, है ना, लेकिन यहाँ पर हम plus one minus one plus one minus one कर रहे हैं। तो उसी तरह से जो है ना यहाँ पर क्या हो गया आपका कि इसको सभी को दो से मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर जो है इसको भी हम क्या करेंगे एक सौ उनचालीस को दो से मल्टीप्लाई करेंगे और इसमें क्या करेंगे, माइनस करेंगे या प्लस करेंगे। यहाँ पर देखो इसमें हमने क्या किया, इसमें किया हमने प्लस, इसमें माइनस, इसमें प्लस, इसमें माइनस, इसमें प्लस, इसमें माइनस, तो यहाँ पर हमको माइनस करना पड़ेगा। देख आप पेयर में याद रख लो ना, प्लस माइनस, प्लस माइनस और यहाँ पर प्लस माइनस। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, है ना, अठारह आठ, है ना, तीन दोनों छः एक सात, यहाँ पर एक, इसमें एक माइनस करेंगे तो यानी कि एक सौ जो है ना यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, है ना, एक सौ सतहत्तर, यानी कि वन सेवेंटी सेवन, कुछ इस तरह का आएगा ना। हाँ एक सौ ठीक जा रहे हैं क्या, यहाँ पर देखो सॉरी यार, यहाँ पर दो हो जाएगा ना, टू सेवेंटी सेवन, है ना, इस तरह से आपका कुछ आएगा, है ना। कभी कभी सिली मिस्टेक हो जाता है लिखने में। अगला एग्जाम्पल जो है ना, यहाँ पर देख लो, इस सीरीज में जो है ना हमारे पास जो क्वेश्चन है ना, यहाँ पर देखो कुछ इस तरह से लिखा है कि पाँच है यहाँ पर, है ना, सबसे पहला नंबर, फिर यहाँ पर छः है, इसके बाद यहाँ पर टेन है और यहाँ पर थर्टी थ्री है और यहाँ पर वन टू एट है। और हमसे पूछा कि यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा, है ना। तो इसमें देखो यहाँ पर भी आप अगर किसी भी चीज़ को यहाँ पर ऐड करोगे ना, किसी भी नंबर को, तो यहाँ पर ये सीरीज आपको फुल फुलफिल करके नहीं देगा कुछ भी रिजल्ट, क्योंकि यहाँ पर देख रहे हो गैप कितना छोटा और यहाँ पर कितना बड़ा हो गया। तो इसका मतलब कुछ ना कुछ हम मल्टीप्लाई हमको करना पड़ेगा यहाँ पर। जैसे अगर मैं यहाँ पर फाइव में मल्टीप्लाई करता हूँ, हमको छः के करीब आना है, इसका मतलब वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि, और यहाँ पर हम क्या करें, वन को ऐड करेंगे तो यहाँ पर हमारा छः बिल्कुल आ जाएगा। हमको छः को दस पुराना है। अगर मैं यहाँ पर छः में वन से मल्टीप्लाई करूँ तो ये छः के करीब है, यानी कि दस से और छः के बीच में चार का गैप है, यानी कि हमको यहाँ पर दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ताकि हम दस के करीब जा सकें। और यहाँ पर छः दूना बारह और यहाँ पर दस है, यानी कि माइनस टू करना पड़ेगा यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका दस आ गया। अब दस को हमको थर्टी थ्री यहाँ पर पूरा करना है, है ना। तो अगर मैं यहाँ पर दस को मल्टीप्लाई करूँ थ्री से, यहाँ पर वन है, यहाँ पर टू है, तो यहाँ पर थ्री, हमको पैटर्न ऑलरेडी मिल चुका है ना। और अगर मैं यहाँ पर प्लस करूँ कितना, वन टू थ्री, इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर जो ना मल्टीप्लाई जो कर रहे हैं नंबर और यहाँ पर जो ऐड या फिर सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं, दोनों इंक्रीज कर रहे हैं वन वन करके, तो यहाँ से ये थर्टी थ्री आ जाएगा आपका। इसी तरह से यहाँ पर अगर मैं थर्टी थ्री को यहाँ पर फोर से मल्टीप्लाई करके यहाँ पर फोर ऐड करूँ तो यहाँ पर जो है ना आपका कुछ आएगा एक सौ अट्ठाईस, है ना। और लास्ट में जो हमारा जो आंसर आने वाला है उसमें क्या करेंगे हम, वन टू एट को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, है ना, चार के बाद यहाँ पर पाँच आएगा। और यहाँ पर एक सेकंड यार, यहाँ पर माइनस करना पड़ेगा ना, ये माइनस होगा आपका, है ना। तो यहाँ पर पाँच को हमको ऐड करना पड़ेगा, है ना। तो इसमें देख लो कितना आपका आंसर आने वाला है। आठ को पाँच से मल्टीप्लाई करो फोर्टी, यहाँ पर जीरो हो गया, और पाँच दूना दस चार चौदह, और पाँच एक पाँच एक छः प्लस पाँच, यानी कि छः सौ पैंतालीस। ये नंबर यहाँ पर आने वाला आपका छः सौ पैंतालीस।
ट्वेंटी सेवन, यहाँ पर फिफ्टी है, वन नाइन्टी टू है, यहाँ पर ग्यारह सौ चालीस है और यहाँ पर जो है ना इक्यानवे सौ चार है, है ना। तो यहाँ पर देखो सबसे बड़ा मिस्टेक क्या करते हैं कि यहाँ पर जो नंबर है ना ये लगभग नौ हज़ार के करीब है और यहाँ पर ग्यारह सौ है। तो इसमें इतना बड़ा नंबर देख के जो है ना पहले जो है ना इस क्वेश्चन को छोड़ने का कोशिश करते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं यहाँ पर कि ये एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर ये है कि यहाँ पर गैप काफ़ी छोटा है और यहाँ पर गैप काफ़ी बड़ा है, तो यानी कि यहाँ पर एडिशन करके तो आंसर मेरा आना नहीं है, सबसे पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है यहाँ पर कि हमको यहीं पर इसको जो है ना रीड कर लेना है और हमको यहाँ पर डिसाइड भी करना है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ हमको इसमें मल्टीप्लाई करके जो है ना और उसके साथ में कुछ ऐड या फिर सब्सट्रैक्ट करके हमको ये अगला नंबर जो है ना वो पुराना पड़ेगा। जैसे अगर मैं यहाँ पर ट्वेंटी सेवन को फिफ्टी पुराऊँ तो क्या करना पड़ेगा हमको, यहाँ पर ट्वेंटी सेवन है, यहाँ पर अगर हम यहाँ पर वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेंटी सेवन और फिफ्टी के बीच में काफ़ी गैप रह जाएगा, और अगर हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो कितना चला जाएगा चौवन के आसपास, और अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो पचास से काफ़ी बड़ा बन जाएगा। यानी कि हमको दो से मल्टीप्लाई यहाँ पे करना चाहिए। ये कितना हो गया चौवन, इसमें चार माइनस करेंगे तो आपका यहाँ पर फिफ्टी आने वाला है, यानी कि अगला नंबर। इसी तरह से यहाँ पर इसके बीच में कुछ रिलेशन देखते हैं कि पचास है, है ना, इसमें क्या मल्टीप्लाई करें, ये जो वन नाइन्टी टू है ना ये दो सौ के करीब है, यानी कि यहाँ पर पचास चौके दो सौ, चार से मल्टीप्लाई करेंगे, और यहाँ पर अगर मैं है ना आठ से माइनस कर दूँ तो यहाँ पर आपका वन नाइन्टी टू बिल्कुल अगला नंबर आ जाएगा। आगे क्या है, यहाँ पर वन नाइन्टी टू है, इसको अगर मैं यहाँ पर जो है ना अगर वन नाइन्टी टू को अगर हम एट से मल्टीप्लाई करें, यानी कि यहाँ पर दो है, यहाँ पर चार है, यहाँ पर अगर हम आठ से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये बेसिकली है कितना, ये जो है ना लगभग दो सौ के करीब है, और अगर हम आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सोलह सौ के, यानी कि मान के चलो सोलह सौ नहीं तो चौदह पंद्रह सौ के आसपास तो आएगा ना, तो भी ये इससे काफ़ी बड़ा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं दो का गैप इसमें, यहाँ पर छः से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमको, और यहाँ पर क्या माइनस करना है वो हम अभी डिसाइड करेंगे। यहाँ पर चार के बाद आठ के बाद सोलह आएगा या फिर यहाँ पर बारह आने वाला है, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करके आप देख लो, यानी कि जब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा आपका, छः दूना बारह, दो है ना, नौ छः के चौवन, एक पचपन, यहाँ पर पाँच बचा छः पाँच ग्यारह सौ बावन है ना, लेकिन यहाँ पर है कितना ग्यारह सौ चालीस, यही ना, तो यानी कि यहाँ पर बारह का माइनस हुआ है। तो आपको अब पैटर्न बिल्कुल पता चल गया ग्यारह सौ चालीस। तो इसमें जो है ना अगले में हमको मल्टीप्लाई जो करना था, यहाँ पर दो चार, हाँ दो चार छः, यहाँ पर आठ। अब इसमें जो मल्टीप्लाई करेंगे ना लास्ट वाले में, इसमें करना पड़ेगा हमको आठ से मल्टीप्लाई, इसमें करना पड़ेगा दस से मल्टीप्लाई, यानी कि इसमें जो करेंगे ना हम दस से मल्टीप्लाई करेंगे और इसमें माइनस करेंगे यहाँ पर चार आठ बारह चार सोलह चार बीस, इतना माइनस करना पड़ेगा हमको।
ठीक है ना। तो ये तो काफ़ी आसान हो गया, है ना। ये कितना हो जाएगा आपका zero four zero minus twenty, है ना, यहाँ पर जीरो हो गया, यहाँ पर टू जीरो वन नाइन, ये नंबर जो है ना आपका बिल्कुल आंसर हो जाएगा यहाँ पर nine one zero two zero. तो ये थोड़ा सा जो है ना साइज में बड़ा था, लेकिन क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं था। अगर आप इस क्वेश्चन को कर पा रहे हैं ना, इस तरह के क्वेश्चन को अभी आप फिर पहले के हमारे इसी लेक्चर को देख के, तो यानी कि आप जो है ना बिल्कुल फोकस होके इस वीडियो को देख रहे हैं। एक और एग्जांपल देखते हैं, अच्छा सा क्वेश्चन है ना। इसमें देखो यहाँ पर आपके सामने कुछ क्वेश्चन इस तरह से कि यहाँ पर जो है ना बारह है ना, सबसे पहला नंबर ट्वेल्व है, ट्वेंटी फाइव, इसके बाद आपका फोर्टी एट है, यहाँ पर नाइन्टी नाइन है, यहाँ पर वन नाइन्टी फोर है, और यहाँ पर थ्री नाइन थ्री। और हमसे पूछा कि यहाँ पर जो है ना कौन सा नंबर आएगा, कुछ इस तरह का क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन में जो है ना आप यहाँ पर देखो, अगर मैं बारह को दो से मल्टीप्लाई करता हूँ तो चौबीस, यानी कि एक करीब है, यानी कि चलो ट्राई ही करते हैं, ट्वेल्व इंटू टू चौबीस प्लस वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है ना। अगर मैं पच्चीस को दो से मल्टीप्लाई करूँ तो यानी कि पचास, और इसमें जो है ना अड़तालीस पुराने के लिए हमको दो माइनस करना पड़ेगा, है ना, फोर्टी एट। फोर्टी एट में अगर मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई करूँ टू से तो ninety six plus three ninety nine. तो यानी कि आपको पैटर्न तो मिल ही गया, है ना, दो से मल्टीप्लाई हमेशा करना आपको, और ये वाला नंबर जो है ना आपका चेंज करेगा। यानी कि यहाँ पर जो है ना थ्री नाइन्टी थ्री जो है इसमें हमको करना पड़ेगा आपको टू से मल्टीप्लाई, और इसमें जो है ना अब माइनस करना है या फिर प्लस करना है। यहाँ पर देखो हम प्लस कर रहे थे, यहाँ पर minus plus minus plus minus, यानी कि यहाँ पर जो है ना आपका माइनस होगा, और कितना होगा यहाँ पर वन, यहाँ पर टू, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर फोर, यहाँ पर फाइव, यहाँ पर सिक्स, यानी कि सिक्स को माइनस करना पड़ेगा, है ना। बस यही करना था, आपका आंसर तो आ जाना चाहिए अब, है ना। तो यहाँ पर जो है ना तीन दूना छः है ना, और यहाँ पर अठारह हो गया, दो तीन दूना छः एक सात, यानी कि सात सौ छियासी, और इसमें अगर हम छः को माइनस करेंगे तो यानी कि सात सौ अस्सी यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है ना सही आंसर होगा। समझ रहे हो ना, बिल्कुल करना क्या आपको कि इसी में से कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई करना है, है ना, कुछ मल्टीप्लाई करना है, उसमें कुछ माइनस या फिर प्लस करना है, आपको पैटर्न मिल ही जाएगा कहीं ना कहीं। अब जो है ना वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन हम करते हैं और एक क्वेश्चन आपको होमवर्क के तौर पे देंगे, कोशिश करना खुद से बनाने का। जैसे कि हमारे पास यहाँ पर क्वेश्चन है एक और, इसमें यहाँ पर हमारे पास है एट टेन है, और इसके बाद ट्वेंटी फोर है, और यहाँ पर है सेवेंटी एट, और ये है three zero two three two zero है ना, और ये है सोलह सौ दस, यानी कि वन सिक्स वन जीरो। तो यहाँ पर कौन सा आपके पास है ना नंबर आने वाला है, ये हमसे पूछा है।
तो यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर कितना गैप कम है, है ना, यानी कि और यहाँ पर कितना गैप ज़्यादा है, तो यानी कि मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कुछ ना कुछ हमको, और उसके बाद कुछ ना कुछ एडिशन करना पड़ेगा हमको। अगर मैं यहाँ पर जो है ना एक से एक्स्ट्रा अगर कुछ भी मल्टीप्लाई करता हूँ तो दस से ज़्यादा दूर चला जाएगा वो, यानी कि आठ में हमको कहीं ना कहीं वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि आठ में वन से मल्टीप्लाई करेंगे वन होगा, यानी कि एट होगा, प्लस यहाँ पर टू करेंगे तो हमारा बिल्कुल यहाँ पर दस पूरने वाला है। अगर मैं दस को जो है ना यहाँ पर चौबीस पुराने के लिए दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बीस, और इसमें प्लस फोर करना पड़ेगा हमको, चौबीस हो गया। और आगे यहाँ पर है आपका ट्वेंटी फोर में अगर मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई करूँ कितना करना पड़ेगा, अब तो पैटर्न मिल ही गया ना, वन टू थ्री यहाँ पर करना चाहिए हमको, बीस से साठ चार बारह बहत्तर हो गया, और बहत्तर छः अठहत्तर यानी कि छः यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा, सेवेंटी एट हो गया, ठीक है ना। तो आपको पैटर्न मिल ही गया। यहाँ पर वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पर टू थ्री फोर फाइव सिक्स, यानी कि यहाँ पर सोलह सौ दस में हमको छः से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और इसमें जो है ना ऐड करना कितना करना है, यहाँ पर दो चार छः आठ दस बारह, यानी कि ट्वेल्व यहाँ पर हमको ऐड भी करना पड़ेगा। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो छः, यहाँ पर छः, यहाँ पर छः तीन नौ, यानी कितना आ गया छियानवे सौ साठ। इसमें अगर हम ट्वेल्व को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा छियानवे सौ बहत्तर। तो आपका ये आंसर हो गया। यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका छियानवे सौ बहत्तर। अब जो है ना आपके सामने हम एक दे देते हैं एग्जाम्पल, मतलब प्रैक्टिस के लिए। ये कुछ इस तरह का क्वेश्चन है, कोशिश करो खुद से करने का, आसान क्वेश्चन है, जो हम किए हैं ना उसी पर बेस्ड है, है ना, कुछ नया नहीं है आपको। यहाँ पर वन है, यहाँ पर थ्री है, है ना, यहाँ पर टेन है आपका, और यहाँ पर थर्टी एट, और इसके बाद यहाँ पर वन सिक्स एट है। तो यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा, है ना, ये आपसे पूछा है ना, हमको कहीं ना कहीं लग रहा है हम आपसे आसान क्वेश्चन पूछ लिए। चलो एक और एक क्वेश्चन दे देते हैं, है ना, इसको भी सॉल्व करो आप। चलो इसमें क्या करते हैं ना, आपको देते हैं टू थ्री फोर और यहाँ पर फिफ्टीन है, ये है फिफ्टी सिक्स और ये है टू एट्टी फाइव। आसानी क्वेश्चन है, इसको मान के चलो ये क्वेश्चन नंबर वन है और इसको क्वेश्चन नंबर टू मान लो। हो सके तो इसका आंसर भी कर देना अगर बन जाए तो, और अगर नहीं बनेगा तो बोलना, अगले लेक्चर में इसको भी डिस्कस कर लेंगे। अगले लेक्चर में हम इसी को आगे करेंगे।